वेरी गूट इबनिंग वेरीवन स्वागत आप सभी दोस्तों का हमारे प्रेटफॉर्म बैंकिंग वाला पर शाम के चार बच चुके हैं और मैं आपके लिए एक स्पेशल सेशन लेकर हाजिरो चुका हूँ और यह स्पेशल सेशन शुरुवात है उन सेशन की जो कि आने वाले दिनों में आपके लिए यहाँ पर लाई जाएगे मेरे प्यारे दोस्तों आपकी जानकारे के लिए बिता दें कल से आपके लिए हम एक नई सीरी शुरू कर रहे हैं जिसमें आप जैनुवरी से लेकर मार्च मन तक के इंपोर्टन खबरों को पढ़ेंगे वो भी कैटेगरी वाइस पढ़ेंगे तो इस नजरिय से हमने आपके लिए सेशन शिडूल किये हैं और कल से आपको एक नए अंदाज में चीजें मिलेंगी तो जरूर से जरूर जूड़ीएगा कल से सेशन में मेरे दोस्तों और कल से आपके लिए सेशन जो है minimum 50 minute का होने वाला है इस नजरिय से सेशन important होगा आपने सभी साथियों को सेशन शियर करिएगा तो आज सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं जितने भी दोस्तों साथी मित्र समय सेशन में जुड़े होएं सभी का स्वागत most welcome है एक पर प्लीज कंफर्म करिए आप सभी को मेरी आवास क्लियर है I am properly audible and visual to everyone जितने भी पुच्चें आप एक लास में जुड़े होएं एक प्लीज कंफर्म करते हैं आप सभी को मेरी आवास क्लियर है सेशन को लाइक करें सेशन को शेयर करें साथी दोस्तों को ठीक है बिलकुल प्रिति शुकला और बाकी बच्चे जो government schemes की बात कर रहे हैं indexes की बात कर रहे हैं ऐसे अलग-अलग जो topics होते हैं आपके exam में पूछे जाते हैं उन पर focused आपके लिए session ला रहे हैं हम कल से तो कल से आप लोग को उस session का हिस्सा बनना है session को अपने सभी साथियों को share करना है advance में आपको session की link share कर दी जाएगी आज ही ठीक है तो आज का ये session है ये basically based है weekly current affairs पर कुछ important topics जो कि आपके exam के नजरे से काफी important है उन पर discussion करने जा रहे हैं session की शुरुवात करते हैं आप नहीं जानते हैं तो जान लीजी तो पहली पहली खबर आपके लिए हाँ पर पहला MCQ है आपके सामने और इस MCQ को समझने के लिए आपको थोड़ा सा समय लेना पड़ेगा देखिए यहाँ पर बात की जारी है एक regulator की वो कौन सा regulator है जिसके दोरा भी हाल में ही allowed किया गया है eligible foreign investors सभी को नहीं eligible foreign investors जो है उनको IFSC में International Financial Service Center में जो भी sovereign green bond issue किया जाएंगे उसमें investment से समझते तो यहाँ पर कुछ foreign investors को निमलिकित में से किस institution के दोरा हाल में ही allow किया गया है IFSC में sovereign green bonds में investment के लिए answer करिए फटा फट comment box में आपके जवाब का इंतजार है तुफानी गति से answer करना शुरू कर दीज़े और यहाँ पर बच्चों के जवाब आ रहे है फटा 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 आंसर करिए निमलिकित में से वो कौन सी regulatory body है अब देखे इस खबर के बारे में मैंने आपको जब monetary policy review आया था तो उसमें जो 10 important points पढ़ाये थे उसमें जानकारी दी थी आपको कि IFSC में आप sovereign green bonds हैं इनको issue करने की permission मिल चुकी है और साथ-साथ में foreign investors को भी approval दे दिया गया है allow कर दिया गया है कि वो जो भी sovereign green bonds market मारकेट में आएंगे IFSC में आएंगे उसमें investment कर सकते हैं तो देखें कुल मिलाकर इससे फाइदा क्या होगा green जो भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं या renewable energy से संबंदित जो भी देश में प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनमें investment बढ़ेगा भारसरकार की जो प्रतिबद्धता है भारसरकार की जो commitment है sustainable development goal के लिए environmental issues को control करने के लिए उसे regulate करने के लिए उसे एक तरह से handle करने के लिए इन सम में जब investment बढ़ेगा तो भारसरकार के पास उसे संबंदित पैसा रहेगा अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग प्रोजेक्ट में investment के लिए और ये देश के लिए और साथ-साथ में पार्याबर्ण के नजरे से भी काफी ज़्यादा important होगा तो सही जवाब है Reserve Bank of India RBA is the correct answer ठीक है Green Bond की जब चर्चाएं करते हैं तो सरल भाषा में आसान भाषा में आपको बचा दिया जाए Green Bond जो है इसमें जो भी investment होता है इस Bond के जरिए market से capital raise किया जाता है fund raise किया जाता है इस Bond के जरिए market से capital raise किया जाता है और ये capital raise जो भी किया जाएगा इसका इस्तमाल जो भी Green Energy प्रोजेक्ट देश में चलेंगे Green Energy जो भी प्रोजेक्ट चलेंगे देश में उसमें किया जाएगा केवल उसी में किया जाएगा जो भी green energy project देश में रन करेंगे उसमें इसका investment किया जाएगा अब लगातार पीछले कई दिनों से आप एक term लगातार सुन रहे हैं वो है IFSC क्या है वो IFSC International Financial Service Center देश का एकलोता IFSC जो है वो कहां पर है देश का एकलोता IFSC जो है वो है गुजरात गांधी नगर gift city में तो India's only and the maiden IFSC वो कहां पर है gift city में और जब भी हम gift city की चर्चा करते हैं आप से दो दिन question पूछ लेते हैं basic gift city IFSC इन IFSC को regulate करने वाली संस्था का नाम क्या है IFSC यह authority है इस संस्था के chairman का नाम IFSC के chairman कौन है और gift city का chairman कौन है यह बाते में आपको लगातार पढ़ाता रहता हूँ और इस नजरिये से आपके लिए चीज़े बहुत ही आसान है सरल है जैसे कि आप मुझे बता सके तो फटा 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 अंसर करिए इन दोनों basic बातों के gift city का chairman कौन है IFSC का chairman कौन है देश का पहला IFSC फस्ट IFSC जो है वो कहां पर है वो gift city में है और gift city कहां पर है गांधी नगर में इन सब चीज़ों के बारे में आपको जान करेंगे अभी हाल में ही जो भी banking units IFSC में है उनमे जो एनराइज हैं उनके US और dollar deposits को US dollar deposits जो है उनको approval दिया है FD के form में जमा करने के लिए किसी bank के द्वारा इससे संबनीत बाते भी आपको पढ़ाई गई है तो बच्चों के जबाब आने शुरू हो चुके है यहाँ पर एकदम perfect answer है देखे gift city के बात करेंगे तो हस्मुक अधिया सहाब हस्मुक अधिय निस संस्था के इस city के एक तरह से chairman है हश्मुक अधिया इस संस्था में city के प्रभूमुक है यह समय और ऐससी के जबात करेंगे तो के राजा रमन क्या नाम है उनका के राजा रमन बिल्कुल सही जवाब है ैपी वो कौन सा बैंक है जिसने किस bank ने किस बैंक ने IFSC में वो कौन सा बैंक है जिसने IFSC में US dollar FD approval दिया है US dollar में fixed deposit maintain करने के लिए अपने IBUs में approval दिया है देश का पहला बैंक है ऐसा जिसके द्वारा ये approval दिया गया है उस बैंक के बारे में answer करिए और बच्चों के answer आने शुरू चुके है एक्सिस बैंक बिल्कुल से ही जवाब है session को like करते चलिए मेरे दोस्तों तो लगातार मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपके exam में IFSC, IFSC, Gift City इस प्रकार के questions बन सकते हैं Green Bond ऐसे question exam में पूछे जाने की सभावना पूरी है तो इसके लिए आपको तयार रहता है दूसरा आपके लिए एक बहुत ही आसान सा question है क्योंकि इसके बारे में भी लगातार हमने अपने उस session में चर्चा की है जो कि monetary policy से सम्बंदित top 10 important news की बात की थी Reserve Bank of India के द्वारा RBI के द्वारा financial year 2024-25 की बात कर रहे हैं हम लोग FY25 का मतलब है 2024-25 real GDP forecast real GDP forecast कितनी बताए गई है और retail inflation क्या expect किया गया है 2024-25 के लिए तो वो बच्चे जो यहाँ पर थोड़ा सा confused हो जाते हैं उसको समझ ले 2024-25 जो वित्ति वर्ष इस समय चल रहा है हम उसकी बात कर रहे है आंसर क्या है सही फटाफट जवाब दीजे आपके सामने 5 option है सही जवाब क्या है फटाफट बताईए हाँ बिल्कुल देखे यहाँ पर थोड़ा सा आप गलत जवाब दे सकते हैं आपको देखे कई बार क्या होता है एक्जाम में कई सवाल ऐसे होते है जिनका आंसर आपको पता होता है लेकिन आप जल्दी बाजी में गलत जवाब देते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं जो जल्दी बाजी में गलत जवाब दे रहे हैं Reserve Bank of India maintains 2024-2025 के लिए Real GDP Forecast, यहां पर क्या होना चाहिए, यहां होना चाहिए 7%, 7%, और Retail Inflation Forecast, क्या बोली है, 4.5%, 4.5%, कुछ बच्चों ने आंसर ये टिक किया है, जल्दी बाजी में टिक किया है, तो ये गलत आंसर है, गलत जबाब है, सही आंसर क्या है फिर, सही जबाब है आपके लिए, सही जबाब क्या है, 3rd आंसर यहां पर एक्दम परफेक्ट है, तो मेरा ये कहना है आप लोगों के लिए, कि आप एकजाम में जाएं, आपको कई बार आंसर का पता होता है, कि आपको कौन सा आंसर टिक करना है, लेकिन आप इतनी जल्दी में होते हैं, कि गल जलतियां होती है उसे बचना है ठीक है अब मैं आप से बोल दूँ कि भई मॉनेटरी पॉलिसी MPC के द्वारा लगातार कौन सी बार लगातार कौन सी बार रैपो रेट को अंचेंज रखा गया है आपको जानकारी देनी रैपो रेट 6.5 परसेंट पर रखा आपको बताना है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी के द्वारा लगातार कौन सी बार कौन सी टाइम रैपो रेट में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया ऐसा सवाल आपसे पूछा जा सकता है इसके आपको तैयार रहना है ऐसे कोशन्स भी बेसिक कोशन्स एक्जाम में पूछे जा सकते हैं अब बच्चों के आंसर यहां पर सही आने शुरू हो चुके हैं सैवन्थ टाइम कौन सी बार भी है सैवन्थ टाइम लगातार सात्वी बार कोई भी परिवर्तन कोई भी चेंजिस नहीं किये गये है यहां पर चेतना शिभरे विक्रम स्मिती दीपक सर यह क्ला और बढ़ाते हैं और आपसे पूछते हैं कुछ और बाते देखिए मैं यहां पर कुशिश तो यह करता हूँ कि आपसे पुरानी सारी बाते को रिकॉल करा दूँ तो मैं आपसे कुछ फटा-फट चीजे पूछूँगा आपको जवाब देना होगा और वो मॉनिटरी पॉ रेट कितना चल रहा है आपको अंसर करना है और बढ़ाबरी रहते हैं पिछले जबसे आपने बैंकिंग पढ़नी शुरू की होगी तब से बात कर रहे हैं जब भी आप मॉनिटरी पॉलिसी से संबंधित कुछ भी पढ़ते हैं तो आपके जिमिदारी होती है कि इन बातों को एक बार रिकॉल कर लें एक बार दोहरा ले ठीक है इन सारे पॉइंट को एक बार रिपीट करें रिकॉल करें और यहां पर बच्चों के आंसर आने शुरू हो चुके है कि कि SDF जो है वो 6.25 है बिल्कु सही जबाब फिक्स रिवर्स रेपोरेट 3.35 परसेंट है 3.35 परसेंट है बैंक रेट और MSF 6.75 चल रहे है 6.75 और SLR चल रहा है 18 परसेंट और CRR चल रहा है 4.5 परसेंट ओफ एंडिटेल लगाना जरूरी है इसको जब भी आप बताएं इंटरोय में जान लिए तो मैं आपसे पूछूंगा कि अगर SDF के बार में पूछ लिया जाए कि SDF को मारकेट में RBA के दोबरा क्यों इंटिडूस किया था Reserve Bank of India के दोबरा SDF को किस कारण से इंटिडूस किया गया क्यों इंटिडूस किया गया तो फटा-फट अंसर करिए, वेटा NDTL के बारे में बताया था, NDTL का मतलब Net Demand and Time Liability, किसी भी पर्टिकलर टाइम में, किसी बैंक में, जो भी Demand Deposits और Term Deposits होते हैं, उनका Sum Total क्या कहलाता है, NDTL कहलाता है, तो SDS को कब Introduce किया गया, किस वर्ष में Introduce किया गया, दूसरी बात किस वर्ष implement किया गया, गया है, आज तक जब से SDF इंट्रडूस हुआ है आपके एक्जाम में कोई भी कोशन बना है SDF से जुड़ा हुआ बैंकर जो कोशन ये पेपर सेट करते हैं वो इंतजार कर रहे हैं जब बच्चा यूस्टू हो जाएगा उन्हीं पता है कि ये सब चीज़े नहीं पूछी जाएगी तभी आपके एक्जाम में कोशन आ जाएगा ठीक है स्मिती त्रिपार्टी बोल रहे हैं लिक्विटी को कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल इंफलेशन कोलेटरल फ्री मनी अपने अपनी बातें अपने अपनी तरीके से यहां पर बताई जा रही है खत्री भाई भी आ चुके हैं याँ पर खत्रा दिखाने के लिए खत्री भाई आप सीमाओं के अंतरगत सीमाओं में रहकर ही जवाब दीजेगा क्योंकि बच्चे आपसे थोड़ा सा खफा है तो आपसे कोई पूछे सेक्शन सेवेंटीन तो सेक्शन सेवेंटीन ओफ रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया एक्ट आर्बिए एक्ट उनिसो चौटिस आर्बिए एक्ट नाइटीन थर्टीफोर इसमें संशोधन करके इसको इंट्रिजूस किया गया था स्टिफ क्यों लाया गया यह जाना ज़रूरी है यह प्रकार का additional tool है एक प्रकार का additional tool है additional tool है किसलिये भाई additional tool है inflation control के लिए किसके लिए inflation को control करने के लिए additional tool है यह कुछ keywords दिमाग में रखिए कुछ sentence कुछ words जो होते है अपने दिमाग में store कर लेने कोई पूछे SDF क्यों लाया गया तो आपको जबाब देना है एक प्रकार का additional tool है और इसकी मज़से inflation को control किया जाता है मन में सवाल आया का क्या ये reverse रैपोरेट से काम नहीं बन रहा था नहीं बन रहा था काम इसकी खासियत क्या है इसमें रिजर्बैंक उफ इंडिया को बैंकों के पास securities रखनी नहीं पड़ती है रिविजन हो रहा है एक प्रकार से पुरा आपका रिजर्बैंक उफ इंडिया के द्वारा RBI के द्वारा एलाउ किया गया है cash deposit cash deposit जो है अब facility जो है वो आप कर सकते हैं सीडियम के माध्यम से cash deposit machine में through which payment interface आपने monetary policy जो रिवियो आया इस वित्ती वर्ष का पहला तो उसमें सुना होगा कि अब आप bank में पैसा जमा करना चाहते हैं तो आपको जरूरी नहीं है कि आप cash से ही जमा करें जरूरी नहीं है कि आप debit card से ही transfer करें आपके पास एक और नया तरीका है जिसका आप फाचक के इस्तमाल करते हैं जिसका आप सबसे अदा इस्तमाल करते हैं उसकी मदश से भी अब आप bankों में पैसा जमा कर सकते हैं वो कौन सा interface है जिसकी मदश से आप पैसा जमा कर सकते हैं और बच्चों के आंसर यहां पर आने शूर हो चुके हैं, देखो एर अच्छा पढ़ाना और बुरा पढ़ाना ये सब तो आप लोग के उपर निर्भर करता है, आप लोगों को चीजे समझ आ रही हैं, तो सब अच्छा है, और आपने साथी दोस्तों को अगर सब को समझ आ सब को च्छा चल ला है, साथी दोस्तों को सेशन शेयर कर रहे हैं, तो और अच्छी बात है, हमारी तो यह कोशिश रहती है कि आपको वही चीज पढ़ाई जो आपकी जो एक्जाम के लिए एक दम इंपोर्ट हो, तो भाई देखिए UPI, Unified Payment Interface, आप बैंकों में जाते हैं उस cash को वहाँ पर आप डाल देते थे, किस खाते में डालना है, वह आपको account number एंटर करना पड़ता था, verify करना पड़ता था, पैसा दूसरे के खाते में ट्रांसफर हो जाता था, अगर आपके पास cash नहीं और आप debit card के माध्यम चे ट्रांसफर करना चाहते हैं, तो आप CDM म कि हम कुस्तुफानी तरीका लाएं, तो वो है UPI, UPI के मदद से आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है, आप जाएंगे वहाँ पर आपको UPI वाली सुविधा भी मिल जाएगी, अब आप सो कोई पूछ ले, कि UPI की जब बात करते हैं, तो इस सेवा को किस वर्ष में इं संस्था है, वो देश में, वो देश में, रिटेल पेमेंट को रेगुलेट करने वाली संस्था भी है, तो यानि कोई पूछे आप से कि वो देश में रिटेल पेमेंट रेगुलेटरी बोडी, रिटेल पेमेंट्स, रिटेल पेमेंट्स, रेगुलेटर कौन है, तो जवाब क्या आएगा जवाब आएगा क्या जवाब आएगा क्या जवाब आएगा NPCI अब NPCI के द्वारा भी हाल में ही यूपी इंटरनाशनल लॉंच किया गया लॉंच किया गया, UPI International, हाल मैं ही नहीं बोलेंगे, इसे लॉंच किया गया, बहुत पहले ही, फिछले साल लॉंच कर दिया गया था, UPI International, तो ये जो UPI International है, इसको सबसे पहले, UPI International की मदद से, आप दूसरे देश में जा रहे हैं, वहाँ पर जो भी QR Code, उनके होंगे अपने, आप वहाँ पर जाकर, उनहीं की करेंसी में, QR Code की मदद से, ट्रांसफर कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, आपको करेंसी एक्षेंज कराने की ज़रूत नहीं है, तो वह कौन सा पहला पेमेंट सर्वेस प्रोवाइडर है, कौन सा अप्लिकेशन है, जिसके द्वारा इस प्रोवा को लॉंच किया गया है, सबसे पहले, सिंगापूर में स्टार्ट हो गया है, आंसर करेंए पड़ापट, इस सखी वकी क्या चल रहा है, सखी तो कल पिछली बार पढ़ाया था हमने, कि गगान यान जो मिशन है, उसमें जो क्रिव मेंबर जाएंगे, उनके आपस म एक application launch किया गया, उसका नाम सखी है, सखी भूल जाओ सखी, अब याद यहाँ पर सवाल पूचा जा रहा है, कि UPI International सबसे पहले जिस payment application के द्वारा launch किया गया, उसका नाम बताना है आपको, फटा फट, जवाब दीजिए, तुफानी कती से, और बच्चों के आंसर आने चुका है, ठीक है वई, याद लखेगा इन सारी बातों को, UPI International की मात्यम से क्या सुविधाय मिलेंगे, आप किसी दूसरी देश में जा रहे हैं, घूमने टेलने के लिए, आपको currency exchange करने की ज़रूत नहीं, वहाँ पर जो भी QR code आपको मिलेंगे, सीधा phone pay से अपने, क्या क जलत सवाल आ गया है, आप, अब question आपके सामने, as per government data, भारत सरकार के data के हिसाब से, loans अंडर प्रधान मंतरी मुद्रा योजना, PMMY के तहर, एक record growth दर्ज की है, प्रधान मंतरी मुद्रा योजना के तहर, जो loan दिया जाता है, उसमें एक record growth वृध्धी दर्ज की गई है, total ज एक्जाम में, यहां से सवाल बनना, पूरी उमीद है, आने वाले एक्जाम में, मुद्रा योजना से संबंदित प्रशन बनेंगे, जिस जिस प्रकार के questions बन सकते हैं, वो सारी बातें यहां पर बताई जाएंगे, आपको, हर योजना को उड़ा के रख दिया जाया गया, पताना है, as per government data, laws under प्रदान मंत्री मुद्रा योजना, shows record growth in dispersal of how much, lakh crore rupees, 3 lakh crore rupees, 4 lakh, 4.4 lakh, 5.28 lakh, सही जवाब क्या है, करेक्ट आंसर क्या है, कितनी ग्रोथ दर्ज की गई है, और यहां पर चेतना शी भरे बिलको सही जवाब दे रहे हैं, official issue, सही जवाब, issue पाठक आंसर स सही, तनू, सिकरवार, correct answer, स्मृती, प्रीती, सभी के जवाब यहां पर, प्रीती वैश, आपका जवाब एक दिम परफेक्ट है, विकरम डेटी ने एक दिम तुफानी आंसर दिया है, तो देखें, जिनतने भी बच्चे यहां पर जवाब दे रहे हैं, उनके नाम ले है, 2023-2024 में, पुर्धान मंतरी मुद्रा योजना के तहट, जो टोटल लोन डिसबर्स किया गया है, वो कितना है, वो है, 5.28 लाक करूर रुपीज, देखें, हमारी ऐसी क्लास है, जहां पर आप लाखो करूरो में खेलते हैं, कितने में खेलते हैं, मेरे दोस्तों, लाखो क पहुचाते हैं कई बार, उससे आगे भी पहुचा देते हैं, इसी बात बता दीजिए, ट्रिलियंस में कितने जीरो होते हैं, जिसने सवाल पूचा था, यह उसी पार्टी में सामील हो गया है, जिस पार्टी के प्रवक्ता से प्रशन पूचा गया था, ठीक है, तो 5.28 ला लगबक कितना प्रतिशत लोन टोटल 5.28 लाक रोर का महिला उध्यमियों को दिया गया है, आपके एक्जाम में पूच लिया जाएगा, तो आप परिशान हो सकते हैं, अमन बोल रहे हैं सर, हम कॉमर्स वाले हैं, बच्पन से खेलते आ रहे हैं, बच्पन से ही खेलते आ रह बैंकिंग की क्लास, कॉमर्स की क्लास कहने का मतलब है, बाकी बहुत सारे दूसरे सब्जक्स होते हैं, रीजनिंग में आप करोडों में नहीं खेलेंगे, मैस में खेलेंगे तो कुछ लाग तक ही पहुच पाते हैं, करोडों में दिक्कत होने लगती हैं, एक दो कोशन होते यहाँ पर सही जबाब आरहे हैं आपके पास पास पैसा नहीं जूड़कर आप पैसो लाक्र रो कर देती हैं महिला आंक्रिडियो तो टोटल फाइवlington फाइव प्वाइव उन्तिड सबस्क्त का गया है लगबग जो लोन है वो महिला entrepreneurs, महिला ओध्यमियों को दिया गया है महिला ओध्यमियों को दिया गया है ठीक है ओके बच्चों 70% का यहाँ पर criteria बताया जा रहा है 70% का criteria बताया है अब मैं आपसे एक और question पूछ लेता हूँ पुर्धानमंत्री मुद्रा योजना के तहत आपको maximum maximum कितना लोन मिल सकता है बिना किसी collateral के इस योजना के अंतरगत maximum आपको कितना लोन मिल सकता है बिना किसी collateral के आपको answer करना है तो देखिए यहाँ पर दो कंडि尽न है अगर आप collateral free loan लेना चाहते हैं तो उसकी एक अलग limit है अगर आप किसी security के अधार पर loan लेना चाहते हैं तो उसकी उसका limit अलग है उसकी criteria अलग है तो फटा फट जवाब दे दिजे सही जवाब क्या है और जब भी हम बात करेंगे collateral free collateral free यानि कि बिना किसी security के बहुत सारे बच्चे confused होते हैं collateral free सुनकर उनकी जानकारी के लिए collateral free का मतलब है बिना without any security बिना किसी security के without security ठीक है आपको यहाँ पर 10 लाग तक का loan बिलता है कितने लाग तक का 10 लाग तक लेकिन अगर आप अगर आपको और पैसा चाहिए और लोन चाहिए तो आप यहाँ पर security आपको पात करनी पड़ेगी और maximum जो लोन मिल सकता है वो 20 लाग तक का मिल सकता है अगर आप बिना किसी security के चाहते है तो 20 लाग तक का आपको मिल सकता है ठीक है आगे बढ़ते है अब देखी यह जो यहाँ पर point दिये गए है बड़ ही important है इनको ध्यान से पढ़ना है 12 सरकार की data के हिजाब से जो लोन disverse किया गया है प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के अंतरगत उसने एक record growth दर्च की है और एक milestone है फाइफ लाक क्रोड का उसे cross कर लिया तो पाँच लाक क्रोड के milestone को मुद्रा योजना के द्वारा इस आकड़े को पहली बार चुआ है इससे पहले इस आकड़े को इस योजना के अंतरगत नहीं छूप गया था ठीक है अब low sanction in the last financial year यानि कि हम बात कर रहे है 2023-2024 की इस वित्ती वर्ष की चर्चा करते हैं जब तो इसके अंतरगत जो पैसा मिला है पैसा दिया गया है मार्केट में 5.28 लाक क्रोड रुपीज है अगर हम इससे पिछले वर्ष की बात करें 2022-2032 की बात करें तो 4.40 लाक करोड रुपीय डिस्बर्स किया गया था इस योजना के अंतरगत इस योजना में लगबख 70% जो पैसा है लोन जो है बेनिफीशी जो है यानि कि लाभार्थी जो है वो महिलाएं और इस तरह से अगर देखा जाए तो ये एक प्रकार की जेंडर इक्विलाइजर स्कीम के तोर पर केटेगराईज किया जा सकता है देखे इस प्रकार की योजना जहां पर महिलाओं को तवज्जु जादा दी गई है ऐसी योजना को हम जेंडर इक्विलाइजर स्कीम के तोर पर केटेगराईज करते हैं gender equalizer की scheme बोला जाता है gender equalizer scheme के तौर पर categorize कियाता है ऐसी ही एक और योजनाथी PM स्वानिधी प्रधान मंत्री स्वानिधी स्वा निधी इसके इसका data आया था और इस data में बीदा गया था लगवग 50% के करीब यानि की 47% बताया गया था पिछले साल ये भी एक प्रकार की gender equalizer scheme है gender equalizer scheme है लगवा 50% के करीब जो इसके तहत loan दिया गया था वो महिलाओं को दिया गया था ठीक है इस सारे आखड़े आपको पढ़ने हैं याद रखने हैं यहाँ पर इस सा करते हैं प्रदान मंति मुद्रा योजना को कब लोउनच किया गया इस योजना को लॉंच किया गया आठ अपरेल को कब 8 April 2015 को इस योजना को लॉंच किया गया था हो इसका मेन अब्जेक्टिव क्या था ठाहिक to provide financial support १ि तो प्रोएट फिनेंशिल सपोर्ट विट्ति तो प्रोएट फिनेंशिल सपोर्ट कि нам फिनेंशल सपोर्ट और वेर्य स्माल बिजनेके और मोघ कितने तक का अफ टू अफ टेनलाक तस लाग तक का विट्तिसायता देने की बात कही गए थी तस लाग तक के विट्तिसायता देने के बात कही थी इसी न तरगवожд — विटा शिशू, इसी के अंतरगत आते हैं किशोर, और इसी में आते हैं तरुन, ये बच्चों के नाम नहीं है, आप ये समझ सकते हैं कि हाँ, इन चीजों को सुनकर बच्चों के नाम रखे जाते हैं, बारत सरकार के दौरा बहुत सारी ऐसी योजनाय लॉंच के गई है, जो आप बहुत सकते हैं, अप टू 50,000, यहाँ पर आपको अप टू 5,00, और अगले में आपको अप टू 10,00 तक का लोन लिखता था, ठीक है, इस पर जो ये प्रधान मंत्री मुद्रा योजना है, इसको आप ऐसे भी बहुत सकते हैं, मुद्रा स्कीम, और ये जो मुद्रा है, इसका फुल फॉर्म है, इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका फुल फॉर्म है, मुद्रा योजना के तहत मेरे दोस्तों, मुद्रा बैंक, मुद्रा बैंक का गटिल किया गया, मुद्रा बैंक, जो भी existing banks है मारे, उसके तहत इस लोन को बाटा जाता है, मुद्रा बैंक के तह है कि यह जो बैंक है इस बैंक का या फिर इस योजना की जब बात करें इसके पेरेंट बैंक कौन है पेरेंट बैंक तो इस योजना इस लोन इस बैंक की जब बात करते हैं तो पेरेंट बैंक का नाम क्या है फटा-फट अंसर कर दिए और बता दिए पेरेंट बैंक कौन सा बैंक है और बहुती लफू सा कोशन था ये बच्चों को सब पता है सब पहले से पढ़ा हुआ है आपने लगातार आप जुड़े हुए हमारे साथ इन सारी बेसिक बातों को हम कई बार बढ़ा चुके हैं तो अब आपके लिए चीजों को जानना समझना बहुत में हैं सिट्वी का देश में माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को लाइसेंस और सासर्थ में फिनेंशल सपोर्ट प्रवाइड करने की जिम्मेदारी सिट्वी के पास है पेमेंट से संबंदित एक प्रशन आपके सामने आ चुका है रिजर बैंक ओफ इंडिया और वो कौन सा इंस्टिटूशन है जिसके द्वारा रिकमेंट किये गई है कुछ स्ट्रेटीजीज कुछ सुझाव रिकमेंट किये गए हैं वर्ड ट्रेड ऑगनाईजेशन को डबलू टीओ को क्यों किसके लिए टू रेडियूस क्रॉस बॉर्डर रेमिटेंसेज इसको देखे क्रॉस बॉर्डर रेमिटेंसेज का मतलब है जो देश से देश के बाहर पैसा भीजा जा रहा है वो एक तरीका ऐसा है जिस पर पैसा यानिकि जो टैक्सेज या बाकी चार्जस लगते हैं वो बहुत ज्यादा लगते हैं कई पार आपने माननी जागर सौ रु अबर लगभग 8% टैक्सिस लगते हैं तो एक खर्चीला एक तरीका है तो रेडियूस यहाँ पर बात कि जारी है जो भी चार्जस हैं उनको रेडियूस कहा तक कर दिया जाए तीन पर तक एईपनसेज हैं उन्हें खर्चका कर दिया जाए इसकी बात की जा रही है तो से cross border payments जो है इन cross border payments की जब बात करते हैं इसमें जो expenses है वो 8% से घटकर 3% तक लाने की कुछ सुझाओ रखे गया है तो वो कौन सी संस्था है जिसके साथ RBI के द्वारा इस इस पहल को लिया गया है विल्कुल बच्चों के जवाब आ रहे हैं एक दम सही एन पी सीए नाशनल पेमेंट कॉर्परेशन ओफ इंडिया इस संस्था के द्वारा मिलकर RBI के साथ इन सुझाओं को दिया गया है किसको WTO को दिया गया है वर्ड ट्रेड ओव्नेजियशन देखी यहां पर किसी भी सवाल में प्र süd ए काम की बन सकते हैं वह ध्यान देने Jud entrepreneurship अगली बात रॉस बोडर भीमेंट स्थाफना इसी उतोरा मिलिए और यहां पर आपके लिए काम करें इन उत्याम इसे आपको WTO के बार में अंतराश्री संस्था है, इसकी 1995 की है, इसकी फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट का नाम बता दीजे, पहली महिला जो प्रमुक है, फर्स्ट फीमेल, जो डारेक्टर जनरल है, उनका नाम आपको बताना है, कॉमेंट बॉक्स में आंसर करिए फटा फट, NPCI के बारे में बेसिक बाते हैं, आपको बता रहे हैं, जब तक आपको जवाब आएंगे, तब तक आपको इसकी जानकारी हो जाएगे, NPCI के स्थाफना वर्ष 2008 में हुई है, कब हुई है 2008 में, किसके किसके द्वारा, बाई, RBI, Reserve Bank of India and Indian Bank Association, IBA, इसके द्वारा की गई है, इसके द्वारा देश में बहुत सारी जो पेमेंट सिस्टम, आज कल आप इस्तमाल करते हैं, जाए UPA की बात करें, IMPS की बात करें, रूपे की बात करें, सारे जो प्रोड़क्ट्स हैं, किसके हैं, NPCI की है, NACH की बात करें, NFS की बात EVALA, क्या नाम है, IVA, इंगोजी ओकॉन्जो, EVALA, N.I.W., इंगोजी ओकॉन्जो, N.O.I., श्रॉट में याद कर सकते हैं, इंगोजी याद कर लिजिए, O.C.O.I., याद कर लिजिए, Eveasabenा याद कर लिजिए, Nigerian Birthway की हैं, इससे पहले, World Bank में लंबे समय तक कारेwrत रह च जानकर दी मैंने आपको देश के बाहर जो भी payments के जाते हैं वो जिन methods का इस्तमाल करके करते हैं वो थोड़ा सा खर्ची ले और उन खर्च को उन expenses को घटाने की नजरिये से आरवे और NPCI के द्वरा ये सुझाओ दिये गए अब ये जो खर्च है इन्हें लगबक 8% से घटा क कितना करने की सुझाओ दिये गए हैं तीन परसेंट तक कम हो सकते हैं इसके सुझाओ दिये गए हैं आरवे और NPCI के द्वरा ठीक है ओके गई तो इस तरह से आपके लिए यहाँ पर ये सारी बाते बड़ी काम की थी होप सो आपको चीजे समझ आ रही होंगी समय हमारा जरिये से RBI के द्वारा रिजर्बेंक आइंडिया के द्वारा एक एजिएंसी के गठ्भन की बात कही गई है उस एजिёмसी का नाम क्या रखा गया है उसका शुब नाम क्या होगा आने wahr समय में आशक करिये और यहाँ पर सभाब क्या है यहाँ पर करेक्ट आंसर है डिजट ट्रिटेका फूल फॉर्म क्या होगा? डिजिटेका फॉल फॉर्म डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजंसी ये प्रकार की ऑथोरेटी होगी जिसके द्वारा ऐसे अप्लिकेशन को उध्राइज किया जाएगा और जिनके पास अथॉराइजिशन नहीं होगा जो बिना ऑथॉर तो आम आदमे के लिए देश के आम नागरिकों के लिए भारत सरकार के द्वारा जो भी financial frauds होते हैं financial frauds को रोकने के लिए एक application launch किया गया है उस application का नाम बता दीजे फटाफट financial frauds को रोकने के लिए application launch किया गया उस application का नाम किया है फटा फट आंसर करिए आपके जवाब रफ्तार के साथ आ जाने चाहिए हाँ ये तो जब आ गया तो भाई क्या करें ना करें आ गया सामने तो ना करें उस एप्लिकेशन का नाम है चक्षू क्या नाम है चक्षू ठीक है उस एप्लिकेशन का नाम क्या है चक्षू प्री का, अपको All India Mock Test है, इसमें participate करिये, PWA application को install नहीं किया, तो FataFut install करिये, अपने आपको register करिये, दोस्तों, अपने आपको check करने का बहुत अच्छा मौका है, और साथ साथ में rewards पाने का भी बहुत अच्छा मौका है, ये जो All India Mock Test हो रहे हैं, इसकी मज़स से आप अपने आपको check कर सकते हैं, आप कहां stand कर रहे हैं, समझेगा चीज को, कितने पानी में, कितनी तैयारी है आपकी, खासकर वो students जो कुछ numbers से, कुछ points से रह गए हैं इस बार selection में, ठीक है, बैक महा विश्वास पैक जो है 3999 का है, महा पैक जो है 2799 का है, वन येर का और ये 2 यूर का सब्सक्रिप्शन है, सब कवर हो जाएंगे, एक सिंगल सब्सक्रिप्शन से, इसकी सेवा अपने आपको एन्रोल करिए, 150099 में आपको SBI PO Foundation Batch, Pre or Mains, 2024-2025 के लिए, यहाँ पर उपलब हो जाएगा, इतने affordable courses आपको किसी भी platform पे नहीं मिलेंगे, इसका मैं promise करता हूँ, best content, best educators, सेलेक्शन का promise और सब कुछ affordable rate बे, तो क्या सोच रहे हैं, रफ्तार के साथ बैंकिंग वाला का हिस्सा बनिए, 2024-25 में अपने आपको, अपने सपने को पूरा करिए, हमारे साजुड़कर, तो आज के लिए अभी के लिए इतना ही काफी, धन्यवाद, बुला कात करेंगे, आपके कल शाम को चार बज़े, और कल शाम को चार बज़े आपको, आपकी लिए जबर्दस बैस ला रहे हैं, जबर्दस सेशन ला रहे हैं, जिसमें जैनुरी से लेकर मार्स तक की खबरे रहेंगे, कैटेगरी वाज रहेंगे, टेलेग्राम चैनल, सीए भाई भासकर सर, सीए भाई भासकर सर, पासकर सर, और परसनल टेलेग्राम चैनल कोशन पूछ सकते हैं, आप उससे, जीए भाई भासकर मिश्रा, जीए भाई भासकर मिश्रा, जीए भाई भासकर मिश्रा, जीए भाई और अच्छे बोछ रहे हैं प्लेइस के बारे में मैंने बोल दिया है प्लेइस जल्दी आपको जल्दी ही आपको प्लेइस्ट मिल जाएगी सब्सेश सेशन दूर के लिए असके लिए अप बिलकूल परिशान बत हुई तो अब आज के लिए अधונה कााफ Of बात मुलाकात करेंगे कल शाम को चार बजे जुड़िएगा जरूर सेशन कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में बताईए और चैनल को सब्सक्राइब नहींगे तो सब्सक्राइब कर दिए जाते जाते सेशन को लाइक भी कर दिएगा